Hello everyone, welcome to tutorialspoint. इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे एक प्रॉब्लम जो कि है chapter pair of linear equation in two variables है। तो देखिए प्रॉब्लम क्या है। Draw the graphs of the equations x minus y plus one equals to zero and three x plus two y minus twelve equals to zero. तो इस प्रॉब्लम में कह रहे हैं कि हमें graph प्लॉट करना है जिसमें हमें दो इक्वेशंस ऑलरेडी गिवन है, x minus y plus one equals to zero and three x plus two y minus twelve equals to zero. तो इन दोनों इक्वेशन को हमें graph पे प्लॉट करना है। Then determine the coordinates of the vertices of the triangle formed by these lines and the x axis. इन दोनों लाइन से, क्योंकि ये दोनों पेयर ऑफ linear इक्वेशन है, लीनियर इक्वेशन से लाइन बनती है, आपको पता है, तो इन दोनों लाइन से एंड एक्स एक्सिस से मिलके जो ट्रायंगल बनेगा हमारा, उसके वर्टिसेस के कोऑर्डिनेट्स भी हमें फाइंड आउट करने हैं। And then shade the triangular region, उस ट्रायंगल के जो रीजन है उसको शेड करना है। तो देखिए सबसे पहले हमारे पास जो दोनों इक्वेशन है हम उनको इक्वेशन वन एंड इक्वेशन टू ऐसे लिख लेते हैं। अब किसी भी graph में कोई भी चीज प्लॉट करने के लिए हमें चाहिए होते हैं कोऑर्डिनेट्स, राइट। तो इन दोनों इक्वेशन की हेल्प से पहले हम कोऑर्डिनेट्स निकाल लेते हैं, फिर उनकी मदद से हम graph में इन दोनों इक्वेशन को प्लॉट करेंगे। तो देखिए इक्वेशन वन था x minus y plus one equals to zero. अब यहां पे जो ये इक्वेशन है ये है एक लाइन का इक्वेशन, एंड किसी भी एक लीनियर इक्वेशन में टू वेरिएबल में जो होती है उसमें इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट हो सकते हैं, आपको पता है। तो हम क्या करेंगे, पहले इस इक्वेशन को हमने y की फॉर्म में लिखा। जब आप y की फॉर्म में इसको लिखेंगे तो इक्वेशन हो जाएगा y is equals to x plus one. यहां पे आप x का कोई भी वैल्यू रखें तो आपको सिग्निफिकेंटली y का वैल्यू मिल जाएगा, राइट। तो जैसे हमने x का वैल्यू रखा फर्स्ट जीरो, तो जब आप इस इक्वेशन में x इक्वल्स टू जीरो रखते हैं तो y का वैल्यू हमें मिलता है वन, राइट, क्योंकि जीरो प्लस वन वन। नाउ हमने x का वैल्यू रखा टू, तो टू रखने पे y हमें मिला टू प्लस वन इक्वल्स टू यानी थ्री। तो हमें फर्स्ट इक्वेशन के लिए दो, दो कोऑर्डिनेट्स मिल गए हैं, एंड दो कोऑर्डिनेट्स बहुत होते हैं एक लाइन को प्लॉट करने के लिए, राइट। सेम हम सेकंड इक्वेशन में करेंगे। इस इक्वेशन को भी हम पहले y की उसमें रख देते हैं। अब देखिए y इक्वल्स टू हमारा हो जाएगा twelve minus three x by two. यहां से भी हम पहले x का कोई वैल्यू सपोज करेंगे एंड उसके कॉरस्पॉन्डिंगली y का वैल्यू ले लेंगे।
देखिए, सबसे पहले हमने सपोज किया x इक्वल्स टू जीरो, तो जब आप x को जीरो लेते हैं तो माइनस थ्री एक्स एलिमिनेट हो जाएगा, क्योंकि जीरो के साथ कुछ भी मल्टीप्लीकेशन में होगा वो जीरो हो जाएगा। तो बचेगा y is equals to twelve by two, twelve by two मतलब सिक्स। तो एक पॉइंट आ गया हमारे पास। सेकंड के लिए हमने x का वैल्यू लिया फोर, तो फोर जब आप रखेंगे तो फोर इंटू थ्री ट्वेल्व, तो y इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, twelve minus twelve by two. अब ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व जीरो, जीरो के डिवीजन में कुछ भी हो जीरो ही होगा, तो इसलिए y का वैल्यू आया यहाँ पे जीरो। अब इन दोनों इक्वेशन से हमें दो दो पॉइंट्स मिल गए हैं, उनके कोऑर्डिनेट्स हमें पता है, तो हम इजीली graph पे इनको प्लॉट कर सकते हैं कुछ ऐसे। तो हमने इन दोनों बॉक्सेस की मदद से, जिसमें दोनों, अ, पॉइंट के कोऑर्डिनेट लिखे हैं, दोनों लाइन को हमने ड्रॉ कर लिया graph पे। अब हमें पार्ट क्या बोला था डिटरमाइन करने के लिए कि जो दोनों लाइंस एंड एक्स एक्सिस, इन तीनों चीजों से मिलके जो ट्रायंगल बन रहा है उसके वर्टिसेस के हमें कोऑर्डिनेट्स फाइंड आउट करना है। तो देखिए यही ट्रायंगल है जो हमें मिल रहा है इसमें, इसको हमने ए बी सी नेमिंग भी दे दी है। तो इस ट्रायंगल के तीनों vertices A B and C, इन तीनों के हमें कोऑर्डिनेट्स निकालने हैं। तो देखिए ये पॉइंट क्या है, ये पॉइंट है two comma three, two comma three. B point क्या है, B point actually X axis पे पड़ रहा है, तो यहाँ पे वाई कोऑर्डिनेट तो हो जाएगा जीरो, तो ये पॉइंट होगा four comma zero. And same C point भी एक्स एक्सिस पे पड़ रहा है, तो यहाँ पे भी जो वाई कोऑर्डिनेट होगा वो होगा जीरो, तो ये पॉइंट होगा माइनस वन कॉमा जीरो। तो ये तीनों पॉइंट हमें मिल गए। एंड लास्ट पार्ट हमें बोला था कि इस ट्रायंगुलर रीजन को शेड करना है, तो अभी कर देते हैं। तो देखिए कितना इजी था ये प्रॉब्लम सॉल्व करना। हमने सिर्फ लीनियर इक्वेशन जो थी हमारे पास दोनों, उनके पहले कोऑर्डिनेट्स निकाले, उन लाइंस को हमने ड्रॉ किया एंड देन इजीली हमने graph की मदद से तीनों वर्टिसेस के कोऑर्डिनेट निकाले एंड इसको शेड कर दिया। Okay guys, thank you.
Tutorialspoint.com. Simply easy learning.